हेलो स्टूडेंट्स, मैं Dr.Gajendra Purohit और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल जहां पर मैं वीडियोस अपलोड करता हूं फॉर इंजीनियरिंग मैथमेटिक्स, बीएससी स्टूडेंट। अगर आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं जहां पर हायर मैथमेटिक्स पूछा जाता है तो मेरा चैनल आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल है। आज मैं आपके सामने real analysis पे continuity पढ़ाने वाला हूं। स्टूडेंट्स से पहले मैंने real analysis पे काफी सारे वीडियोज अपलोड कर दिए, तो आप यहाँ पे आई पे जाके मेरे प्रीवियस वीडियोस देख सकते हैं। स्टूडेंट, मेरा नया चैनल बनाया जहां पर general aptitude for CSIR NET और GATE, वहां पे बहुत अच्छा काम कर रहा हूं, तो वो भी आप आई पे जाके देख लेंगे तो then it will be very helpful for you, right. So student start करते हैं continuity. स्टूडेंट continuity को समझने से पहले हमें यहाँ पे मैंने आपको बताया था कि लिमिट को समझना जरूरी है और लिमिट मैंने आपको लास्ट क्लास में बता दिया था, तो यहाँ पे आई पे जाके मेरे प्रीवियस वीडियोस आप देख सकते हैं। स्टूडेंट कोचिस एप्सिलॉन डेल्टा Definition क्या बोलती है, ध्यान दीजिए। ये बोलती है कि real value function f define on open interval I is said to be continuous at x belong x is equal to a belongs to I, मतलब x is equal to a पे फंक्शन कंटिन्यूअस होगा for every epsilon greater than zero there exist a delta, मतलब हर एप्सिलॉन के लिए हमारे पास एक ऐसा डेल्टा एग्जिस्ट करना चाहिए such that f x minus f a is less than epsilon whenever x minus a is less than delta. इसका मतलब क्या होता है ये समझाना चाहता हूं मैं स्टूडेंट। इसका मतलब ये होता है x minus a less than delta का मतलब ये होगा कि x minus sorry a minus delta और a plus delta, मतलब ये जो पॉइंट है ये क्या है, यहाँ पे जो भी हम इस नेबरहुड में जो भी पॉइंट लेंगे है ना, तो उसकी जो वैल्यू है वो हमारे पास यहाँ पे that is f a minus epsilon और एफ ए प्लस एप्सिलॉन में क्या आनी चाहिए, आनी चाहिए, राइट, उसमें एग्जिस्ट करनी चाहिए, राइट। अगर कोई भी वैल्यू ले, जैसे हम यहाँ ले तो यहाँ पे इसकी वैल्यू आनी चाहिए, यहाँ पे अगर कोई पॉइंट पॉइंट ले तो इसकी वैल्यू यहाँ आनी चाहिए, यहाँ पे अगर ले तो ये इसकी वैल्यू, तो हर एक ऐसा एप्सिलॉन के लिए हमारे पास ऐसा डेल्टा एग्जिस्ट करना चाहिए। मतलब यहाँ पे हर इस एप्सिलॉन, मतलब कोई भी वैल्यू जैसे इसको हम छोटा करते जाएं तो भी यहाँ पर अगर हम कोई भी पॉइंट ले तो उसकी जो इमेज है वो यहाँ पे आनी चाहिए, मतलब यहाँ पे इसकी वैल्यू एग्जिस्ट करनी चाहिए। तो ऐसा एक डेल्टा एग्जिस्ट करना चाहिए जहां पर ये जो पॉइंट है ये इसके नेबरहुड में आ जाए, राइट। अगर मैं बात करें कि x is equal to a लिया तो ए के हमारे पास नेबरहुड में जितने भी पॉइंट्स लें तो उस पर हमारे पास फंक्शन की वैल्यू जो है वो इस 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 एफ एक्स के मतलब एफ ए के नेबरहुड में आनी चाहिए। अगर ऐसा होता है तो फंक्शन हमारे पास यहाँ पे क्या होता है, कंटिन्यूअस होता है। इसमें यहाँ पे इसकी अर्थमेटिक Definition भी होती है। A function f is said to be continuous at x is equal to a if यहाँ पे उसकी लिमिट एग्जिस्ट करनी चाहिए और पॉइंट पर फंक्शन की वैल्यू क्या होनी चाहिए, इस लिमिट के बराबर होनी चाहिए। अगर ऐसा होता है तो फंक्शन यहाँ पे हमारे पास क्या होता है, कंटिन्यूअस होता है। या फिर इसके हम left hand right hand limit और लेफ्ट हैंड लिमिट मतलब दोनों बराबर होती थी, फंक्शन की लिमिट एग्जिस्ट करती है और पॉइंट पर फंक्शन की वैल्यू क्या होनी चाहिए, बराबर होनी चाहिए, तो हमारे पास यहाँ पे क्या होता है, फंक्शन कंटिन्यूअस होता है, राइट। अब बात करेंगे यहाँ पे आगे फिर आगे समझते हैं हम लोग यहाँ पे नेक्स्ट जो अगला है, नेक्स्ट देखिए यहाँ पे अगली बात करेंगे हम यहाँ पे। स्टूडेंट continuity इन ओपन इंटरवल का मतलब क्या होता है? A function f is said to be continuous in open interval a b if it is continuous at every point of this interval. मतलब अगर कोई भी फंक्शन ओपन इंटरवल में कंटिन्यूअस है तो उसके हर पॉइंट पे क्या होना चाहिए, वो कंटिन्यूअस होना चाहिए। Next continuity in the close interval का मतलब क्या होता है? A function is close interval in close interval f a b is said to be continuous in a b if it is continuous at every point of close interval of a b. मतलब क्लोज इंटरवल के हर पॉइंट पे वो क्या होना चाहिए, कंटिन्यूअस होना चाहिए। अगर हाँ ऐसा होता है तो फंक्शन यहाँ पे क्या होता है, क्लोज इंटरवल में कंटिन्यूअस होता है। मतलब एंड पॉइंट्स भी हम यहाँ पे ले लेते हैं। एग्जांपल देखिए student, f x is equal to sine one by x where x is not equal to zero and x is equal to zero पे जीरो। आपको ये पता लग रहा है कि यहाँ पे x is equal to zero पे फंक्शन कंटिन्यूअस है या नहीं है, राइट। तो हम सबसे पहले इसकी लिमिट चेक करेंगे, है ना, कि जीरो पे इसकी लिमिट क्या आ रही है। तो limit x tends to zero f x की वैल्यू हम चेक करेंगे तो इसमें एक्स टेंड्स टू जीरो पे इसकी वैल्यू जो आएगी वो हमारे पास क्या आएगी, ऑसिलेट करेगा। मतलब ये यहाँ पे लिमिट जो आएगी वो माइनस वन से वन के बीच में आएगी और ये ऑसिलेट करने की वजह से यहाँ पे इसकी लिमिट एग्जिस्ट नहीं करेगी और लिमिट एग्जिस्ट नहीं करेगी तो ये फंक्शन वैसे भी कंटिन्यूअस नहीं होगा, right. So this is the concept behind it. और मैं इसको आगे एक Sequential Definition होती है continuity की, जिससे भी मैं इसको समझाने की कोशिश करूंगा कि कैसे उससे हम यहाँ पे प्रूव करते हैं कि फंक्शन कंटिन्यूअस नहीं है, राइट। तो Sequential Definition Of Continuity हम आगे लेने वाले हैं इसी क्लास के अंदर, तो आपको बताऊंगा, राइट। नेक्स्ट देखिए स्टूडेंट आगे, नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। सो नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है यहाँ पे ये कि f x is equal to x sine one by x, x is equal to zero and zero पे इसकी वैल्यू जीरो। तो समझ में आ रहा है यहाँ पे कि हम इसकी लिमिट निकालेंगे तो हम जानते हैं इसकी लिमिट माइनस वन से वन के बीच में होती है, पर स्टूडेंट एक्स मल्टीप्लाई हो गया और अगर एक्स यहाँ पे अगर जीरो पुट करेंगे तो ये जीरो हो जाएगा और इसकी वैल्यू माइनस वन से वन के बीच में है तो इसमें ये जीरो हो जाएगा और ये जीरो हो जाएगा, मतलब इसकी लिमिट एग्जिस्ट कर गई, मतलब ये जीरो पे आ गया और पॉइंट पर इसकी वैल्यू जीरो आ रही, तो मतलब लिमिट एग्जिस्ट कर रही है और इसकी वैल्यू जीरो आ रही है और पॉइंट पे वैल्यू भी जीरो आ रही है, मतलब दोनों बराबर हो रहा था, फंक्शन यहाँ पे क्या हो रहा है, कंटिन्यूस होगा। हाँ, अगर बाई चांस जैसे यहाँ पे जीरो पे इसकी वैल्यू टू दे देता, बाई चांस टू दे देता है ना, तो हम ये कहते हैं कि फंक्शन की लिमिट एग्जिस्ट कर रही है, जीरो के बराबर आ रही है, पर पॉइंट पर फंक्शन की वैल्यू टू आ रही है, मतलब zero is not equal to two, तो फंक्शन is not continuous. खैर अभी हमारे पास यहाँ पे कह रहा है जीरो पे इसकी वैल्यू कितनी आ रही है, टू आ रही है, तो फंक्शन यहाँ पे क्या हो जाएगा हमारे पास, कंटिन्यूस हो जाएगा, right. So this is the concept. तो नेक्स्ट अगला बात करेंगे हम यहाँ पे एक और क्वेश्चन लेते हैं स्टूडेंट। एक और क्वेश्चन क्या बोल रहे हैं यहाँ पे, f x is equal to x square minus a upon minus x square upon a minus a, x lie between zero to a and a पे हमारे पास वैल्यू जीरो आ रही है और x is greater than a पे हमारे पास ये आ रहा है, right. Check the continuity at x is equal to a, हमें पता लगाना है कि x is equal to a पे कंटिन्यूस है कि नहीं। तो सुन यहाँ पे हम यहाँ से इसकी लेफ्ट हैंड लिमिट निकालेंगे, है ना, तो जहां पर भी x है वहां a रख दीजिए, तो ए स्क्वायर अपॉन ए, तो a माइनस ए जीरो हो रहा है, तो इसकी लेफ्ट हैंड लिमिट जो आ रही है वो जीरो आ रही है, और अपर लिमिट जो मतलब राइट हैंड लिमिट देखेंगे तो ग्रेटर देन ए पे हम जहां पर भी एक्स है वहां ए रखेंगे तो a cube upon a square, मतलब ए आ रहा ए माइनस ए जीरो हो रहा, मतलब दोनों ही वैल्यू हमारे पास लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट दोनों जीरो जीरो हो रही है, और फंक्शन पॉइंट पे फंक्शन की वैल्यू भी जीरो आ रही है, फंक्शन क्या हो जाएगा, कंटिन्यूस हो जाएगा। पर अगर हम मैथमेटिकली इसको सॉल्व करें तो कैसे करेंगे, limit x tends to a plus, a plus मतलब राइट हैंड लिमिट देखेंगे ना, तो limit h tends to zero f a plus h हो जाता है, राइट।
मैंने लिमिट वाले चैप्टर में आपको बताया था। तो इसमें ये हमारे पास राइट हैंड लिमिट का कंसेप्ट आएगा। तो यहाँ पे जहां पर भी x है वहां पे क्या रख देंगे हम, a प्लस एच रख देंगे और h tends to zero रखेंगे तो h tends to zero पे जीरो हो जाएगा, तो ये आएगा a cube upon a square, तो कैंसिल होगा तो a माइनस ए जीरो आ रहा, ये आ रहा है। स्टूडेंट हम इसकी लेफ्ट हैंड लिमिट निकालेंगे तो limit x tends to a minus f x निकालेंगे तो ए माइनस एच हो जाएगा। एंड जहां पर भी अब हम ए माइनस से मतलब ए से छोटा, मतलब छोटा यहाँ पे आएगा x is less than a ये आएगा, और जहां पर भी x है वहां पे क्या रखेंगे, a माइनस एच रखेंगे, और a माइनस एच रखेंगे तो हमारे पास जो वैल्यू आएगी वो कितनी आएगी, ये आएगी। Then h tends to zero रखेंगे तो ये आएगा ए स्क्वायर अपॉन ए और अगेन दिस इज जीरो. तो लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट दोनों बराबर आ रही है और जीरो के बराबर आ रही, मतलब इसकी लिमिट एग्जिस्ट करेगी और जीरो के बराबर होगी। अब पॉइंट पर फंक्शन की वैल्यू हमारे पास कितनी दे रखी थी, जीरो दे रखी थी, आपने देखे होंगे। तो पॉइंट पर फंक्शन की वैल्यू क्या दे रखी है हमारे पास, जीरो दे रखी है। एक्स is equal to a पे इसकी वैल्यू जीरो है, मतलब जीरो है, इसका मतलब यहाँ पे इसकी वैल्यू क्या आएगी, बराबर हो जाएगी इसके। सो फंक्शन यहाँ पे क्या हो जाएगा, continuous at x is equal to a हो जाएगा। इसमें यहाँ पे एक और क्वेश्चन देखेंगे, examining the for function of for continuity for the function f x is equal to mod x plus mod x minus one at x is equal to zero. तो इसमें सबसे पहले आपको ये पता लगाना पड़ेगा कि इस, इसको खोलना पड़ेगा यहाँ पे, है ना। तो इसको खोलना मैं आपको थोड़ा सिखा देता हूँ। स्टूडेंट यहाँ पे क्या होता है, सबसे पहले आपको बताना चाहता हूँ यहाँ पे x is equal to zero है, है ना। तो जब x लेस देन जीरो लेंगे यहाँ पे, है ना, इसमें यहाँ पे क्या करेंगे हम, x लेस देन जीरो लेंगे, है ना, लेस देन जीरो लेंगे तो हमारे पास एफ एक्स की वैल्यू कितनी आएगी, ध्यान दीजिए। ये अब यहाँ पे जीरो से कोई भी छोटी वैल्यू रखेंगे तो नेगेटिव आएगा, तो आगे मॉड है तो पॉजिटिव आ रहा है, इसका मतलब ये माइनस एक्स आएगा, है ना। और यहाँ पे x की वैल्यू जीरो से छोटी रखेंगे कुछ भी तो, तो भी ये नेगेटिव आ रहा है, तो ये भी माइनस एक्स आएगा, तो माइनस एक्स माइनस वन, तो इसमें इसकी वैल्यू होगी हमारे पास, इसकी वैल्यू होगी हमारे पास माइनस का टू एक्स प्लस वन होगी। और अगर हम x ग्रेटर देन जीरो कर देंगे, अगर हम इसकी बात करें तो ग्रेटर देन जीरो पे स्टूडेंट ये हमारे पास पॉजिटिव हो जाएगा, तो ये तो प्लस एक्स ही आएगा, और ये ग्रेटर देन जीरो रखेंगे तो जीरो से बड़ा कुछ भी वैल्यू रखेंगे तो भी ये नेगेटिव आएगा, तो स्टूडेंट ये हमारे पास क्या आएगा, माइनस एक्स माइनस वन हो जाएगा, क्योंकि x की वैल्यू कोई भी बड़ी रखो, जीरो से बड़ी रखो, जीरो और वन के बीच में, नॉट जीरो, मतलब जीरो और वन के बीच में बात करेंगे, है ना। तो जीरो और वन के बीच में बात करेंगे, तो एक्चुअली इसको आप थोड़ा सा इस तरह से लिखेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, है ना। यहाँ पे हम बात करेंगे इसको, ये लिखेंगे जीरो से बड़ा और वन से छोटा, है ना। तो जीरो से बड़ा और वन से छोटा में यहाँ रखेंगे तो कुछ भी वैल्यू रखेंगे तो अल्टीमेटली यहाँ पे क्या आएगा, ये वन से छोटी और जीरो से बड़ी रखेंगे तो नेगेटिव आएगा, नेगेटिव तो आगे माइनस हो जाएगा, एक्स एक्स कैंसिल, यहाँ पे इसकी वैल्यू क्या आएगी, वन आएगी, है ना। तो यहाँ ध्यान दीजिए आप, जीरो से छोटा है तब हमारे पास कितना आएगा, वन माइनस टू एक्स आएगा, और जीरो और वन के बीच में तो यहाँ पे इसकी वैल्यू क्या आएगी, वन आएगी। अब आप चेक करना है कि फंक्शन कंटिन्यूस है कि नहीं है जीरो पे, है ना। अब आप बोलोगे सर जीरो के अलावा किसी और पॉइंट पे हमें पूछ ले कंटिन्यूस है कि नहीं, तो भैया जीरो पे ही इसकी डिसकंटिन्यूटी हो रही, बाकी सभी पॉइंट पे फंक्शन कंटिन्यूस है, है ना। ध्यान रखने की जरूरत, क्योंकि ये इंटरवल में तो हमारे पास वन आ रहा है, उससे आगे भी हमारे पास इसकी वैल्यू क्या है हमें कुछ बता नहीं रखा, तो मान के चलेंगे कि फंक्शन यहाँ पे कंटिन्यूस है। सिर्फ जहां पर भी डिसकंटिन्यू है, जहां पे इंटरवल ब्रेक कर रहा है वहां पे हम बात करेंगे, क्योंकि फंक्शन का बिहेवियर चेंज हो रहा है जीरो पे, है ना। जीरो पे ये है और जीरो से छोटे पे हमारे पास ये वैल्यू आ रही है ना, तो हम जीरो पे बात करेंगे कि फंक्शन कंटिन्यूस है या नहीं है, राइट। तो जीरो पे इसकी वैल्यू कितनी आ रही है स्टूडेंट, वन आ रही है ना, क्योंकि जैसे एक्स इक्वल टू जीरो रखेंगे तो वन आएगा। अब लेफ्ट हैंड लिमिट लगेंगे तो क्या आएगा, limit h tends to zero a minus h, है ना। लिमिट क्या आएगा स्टूडेंट, वन माइनस, जहां पर भी ए, ए की जगह हम यहाँ पे तो एच तो यही आ जाएगा हमारे पास, राइट। हमारे पास a माइनस एच आएगा, तो जहां पर भी x है वहां पे a माइनस एच रखेंगे और h tends to zero हो रहा है, राइट, और a हमारे पास जीरो है क्योंकि जीरो हम जीरो पे चेक कर रहे हैं, तो जीरो माइनस एच तो माइनस एच आएगा और h tends to zero पर हमारे पास वैल्यू क्या आ जाएगी, वन आ जाएगी, राइट। इसी टाइप से हम राइट हैंड लिमिट चेक करेंगे। राइट हैंड लिमिट क्या आएगा इसमें जीरो प्लस एच है ना, एक्चुअली यहाँ पे जीरो माइनस एच ले लेंगे ज़्यादा अच्छा रहेगा, राइट, क्योंकि जीरो ए की वैल्यू जीरो है, राइट। जीरो प्लस एच और जीरो प्लस एच मतलब बड़ा है ना, जीरो से बड़ा, तो जीरो से बड़ा पे फंक्शन की वैल्यू क्या दे रखी है, वन दे रखी है, तो यहाँ पे कुछ फर्क पड़ने वाला नहीं है। तो यहाँ से भी इसकी वैल्यू वन आ रही है, यहाँ से भी इसकी वैल्यू वन आ रही है, तो फंक्शन यहाँ पे क्या हो जाता है, कंटिन्यूस होता है। और हम जानते हैं मोड फंक्शन हमेशा कंटिन्यूस होता है, हाँ ये डिफरेंशिएबल नहीं होता है, क्लियर है। तो ये हम बाद में जब डिफरेंशिएबिलिटी चेक करेंगे तो मैं आपको बताऊंगा, क्लियर है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे इसमें Sequential Definition बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, है ना। एक Definition ये भी होती है, बीएससी वाले बच्चों के एग्जाम में काफी पूछा जाता है, खास करके इंजीनियरिंग स्टूडेंट्स के भी आ जाता है। तो Sequential Definition क्या होती है, function f is defined on an interval I is said to be continuous at x is equal to. इसमें एक Definition है जिससे हम ये पता लगा सकते हैं कि फंक्शन कंटिन्यूअस है या नहीं है। If for every sequence a n converge to a, मतलब सीक्वेंस ए एन ए को कन्वर्ज करेगी अगर ए एन ए को क्या करें यहाँ पे कन्वर्ज करें, राइट, है ना। क्या बोला, for every sequence a n converge to a, that is a n converge to a, the corresponding to sequence function f n f a n converge to f a. अगर ए एन ए को कन्वर्ज करेगा तो एफ एन क्या होगा, एफ ए को कन्वर्ज करेगा, राइट, है ना। तो हम यहाँ पे वही है कि ए एन ए को कन्वर्ज करेगा then F N F A को कन्वर्ज करेगा। देखो एग्जांपल देके समझाऊंगा कि कैसे होगा, है ना। एक बार मैं आपको थोड़ा समझाना चाहता हूं, अनदर Definition एक और समझ लीजिए कि अगर हमारे पास दो सीक्वेंस लें, मान लीजिए ए एन और बी एन ली, है ना, दोनों सीक्वेंस यहाँ पे ए पे कन्वर्ज, दोनों सेम पॉइंट पे कन्वर्ज करी, मतलब कहने का मतलब ये हुआ कि ए एन सीक्वेंस जो है, है ना, और बी एन सीक्वेंस है, है ना, दोनों ही एक ए पॉइंट पे कन्वर्ज कर रही है ना, ये भी इस पे कन्वर्ज कर रही है और ये भी इस पे कन्वर्ज कर रही है। तो इसके फंक्शन की जो सीक्वेंस है, है ना, फंक्शन की सीक्वेंस लें, है ना, इसके फंक्शन की सीक्वेंस लें और मैं इसके फंक्शन की सीक्वेंस लूं, क्लियर है, है ना, ठीक है। अगर ये हमारे पास L1 पे कन्वर्ज करे, है ना, और ये हमारे पास मान लीजिए ये L1 पे कन्वर्ज कर रहा है और ये L2 पे, और अगर दोनों बराबर आ जाता है, है ना, दोनों बराबर आते हैं तो फंक्शन यहाँ पे क्या होता है, कंटिन्यूस होता है। पर अगर दोनों बराबर नहीं आते, मान लीजिए ये दोनों बराबर नहीं आए, L1 is not equal to L2 आ गया, तो ये हमारे पास क्या हो जाएगा, डिसकंटिन्यूस हो जाएगा उस पॉइंट पर, राइट। मतलब अगर ये दोनों सीक्वेंस ए पे कन्वर्ज कर रही है तो इन दोनों की फंक्शन की सीक्वेंस भी सेम पॉइंट पर कन्वर्ज करनी चाहिए, मतलब दोनों की वैल्यू सेम होनी चाहिए। अगर नहीं होती तो फंक्शन यहाँ पे क्या होता है, नॉट कंटिन्यूस होता है। गेटिंग my point. तो ये कंसेप्ट है, इस पे, इस पे बेस्ड मैं आपके सामने भी एक एग्जाम्पल लेता हूं, उससे आपको समझ में आएगा। एग्जाम्पल ये रह गया हमारे पास, जैसे साइन वन बाय एक्स, अभी हमने प्रूव किया था कि ये फंक्शन डिसकंटिन्यूस होता है, राइट। पर अगर हम Sequential Definition से प्रूव करना चाहें तो कर सकते हैं। मान लीजिए हमने एक सीक्वेंस ली, ये वाली n upon a n is equal to one upon n pi और b n is equal to one upon two n plus one pi by two, है ना। तो इसमें हमने दो सीक्वेंस ली, एक तो ए एन सीक्वेंस ली, है ना, और एक बी एन सीक्वेंस ली, क्लियर। हमने दो सीक्वेंस ली। अब ये दोनों सीक्वेंस को एन टेंड्स टू इन्फाइनाइट पे आप देखो दोनों जीरो पे कन्वर्ज कर रही है ना, ये भी जीरो पे कन्वर्ज कर रही है, ये भी जीरो पे कन्वर्ज कर रही है ना। तो हम इसके फंक्शन की सीक्वेंस लेते हैं, मतलब यहाँ पे क्या कहेंगे, साइन है ना, वन बाय एक्स, और यहाँ पे हमारे पास ये सीक्वेंस लेंगे हम, मतलब ए एन जो पॉइंट आ रहा है उस पर ये रखेंगे यहाँ पे, है ना, जहां पर भी एक्स है मतलब ये पॉइंट रखेंगे यहाँ पे, है ना, तो वन अपॉन एन पाई रखेंगे, तो जहां पर भी एक्स है वहां पर वन अपॉन एन पाई रखेंगे, तो सुनिए एन पाई हो जाएगा हमारे पास, है ना, और ये वैल्यू उठा के यहाँ रखेंगे बी एन, है ना, तो ये आएगा साइन, ये आएगा हमारे पास two n plus one pi by two, है ना, ये आएगा, राइट। तो आप देख रहे हो स्टूडेंट एन हमारे पास, हम जानते हैं ये वैल्यू किस पे जाती है, जीरो पे जाती है, और ये हमारे पास कितना जाता है, वन पे जाता है ना। और आप देख रहे हो ये दोनों बराबर नहीं होता है ना, zero is not equal to one, right. तो स्टूडेंट ये दोनों तो जीरो पे कन्वर्ट कर रहे हैं, पर ये जीरो पे जा रहा है और ये वन पे जा रहा है ना, इनकी इनकी वैल्यू उठा के हम यहाँ रखें तो ये जीरो पे जा रहा है और ये वन पे जा रहा, मतलब दोनों ही वैल्यू बराबर नहीं आ रही, इसलिए फंक्शन यहाँ पे क्या हो जाएगा, डिसकंटिन्यूअस हो जाएगा। तो इस तरह से यहाँ पे इसको हम डिसकंटिन्यूअस प्रूव करते हैं हम easily by the definition of by sequential definition of continuity, right. Next आगे बढ़ते हैं, एक डिस्क्रीट फंक्शन वाला कंसेप्ट भी है, उस भी समझ लीजिए आप। सुनिए यहाँ पे देखा, show that the discrete function f where one belong one x belongs to q and minus one where x belongs to uh, irrational number is discontinuous everywhere, right. तो आपको इधर का सपोज हमारे पास दो सीक्वेंस ली, एक ए एन सीक्वेंस ली जो ए पे कन्वर्ज करी और एक बी एन सीक्वेंस ली जो बी पे कन्वर्ज कर रही है ना। हमने बी एन सीक्वेंस ली जो हमारे पास इरेशनल नंबर से है ना, ये इरेशनल नंबर की सीक्वेंस है और इरेशनल नंबर की सीक्वेंस है, ये हमारे पास ए पे कन्वर्ज कर रही है और बी एन भी ए पे, मतलब वही बात होगी कि ए एन सीक्वेंस हमने ली है ना, ठीक है, ये क्यू से है ना, और बी एन सीक्वेंस ली हमारे पास जो क्यू सी से है, मतलब इरेशनल से, और दोनों ही हमारे पास ए पे कन्वर्ज कर रहे हैं, है ना। पर हम जानते हैं, अभी हमने जानता कि अगर ये ए एन सीक्वेंस है तो इसका जो एफ ए एन है ना, तो एफ एन मतलब ये जो क्यू से आ रहा है और एफ एन क्यू से आ रहा है, तो ये जाते कि ये वन पे कन्वर्ज करेगा, है ना, क्योंकि क्यू पे हर हर फंक्शन पर फंक्शन की वैल्यू कितनी आ रही है, वन आ रही। और अगर हम बी एन की बात करें जो कि इरेशनल नंबर से आ रहा है, क्यू सी से आ रहा है ना, तो हम जानते हैं ये माइनस वन आएगा, पर आप जानते हो ये दोनों बराबर नहीं आ रहा है, और दोनों बराबर नहीं आ रहा है, इसका मतलब फंक्शन यहाँ पे क्या हो जाएगा, डिसकंटिन्यूअस एवरीवेयर हो जाएगा, है ना। तो इसमें इस तरह से यहाँ पे इस टाइप के क्वेश्चंस को हम बहुत इजीली सॉल्व कर सकते हैं by the definition of sequential definition of continuity. और इसमें मैं नेक्स्ट वीडियो लेने का लेके आने वाला हूँ जिसमें मैं आपको discontinuous type type of discontinuity के बारे में डिस्कस करूंगा कि डिसकंटिन्यूटी कितने टाइप की होती है और कैसे वहां हम क्वेश्चंस को सॉल्व करते हैं। उसके बाद हम बात करेंगे यूनिफॉर्म continuity के बारे में, यूनिफॉर्म continuity क्या होती है और उस पर बेस्ड जो क्वेश्चंस होते हैं उसको हम कैसे सॉल्व करते हैं। So student thank you so much for watching me. Like करिए, शेयर करिए और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए। लास्ट में मेरे वीडियो से देख सकते हैं, सुनिए मेरा जनरल एप्टीट्यूड की प्लेलिस्ट है जो मैं C S I R NET और GATE के लिए अपने नए वाले चैनल पर अपलोड कर रहा हूँ। इस सुनिए मेरा आ, पुराना चैनल जहां पर real analysis की जितने भी मैंने वीडियोस अभी तक बनाए वो सब आप यहाँ देख सकते हैं। ये दोनों चैनल है, ये मेरा नया चैनल है, ये मेरा पुराना चैनल है जहां पर मैं वीडियोस अपलोड कर रहा हूँ। So thank you so much for watching me, bye bye.